जी हाँ, इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं Gynecology से रिलेटेड इंपॉर्टेंट Definations के बारे में। जी हाँ, आपके पास Gynecology सब्जेक्ट है और आपको ये बहुत सारी Definations तथा टर्म नहीं याद है तो आपकी Gynecology बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। इसलिए इन Definations को आज याद करें, क्योंकि Gynecology के पेपर में ये बार बार पूछी जाती है तथा बार बार इनका नाम आता है। तो क्या है ये? सबसे पहला है Gynecology. कोई आपसे पूछे Gynecology किसे कहते हैं आपकी सब्जेक्ट में ही है, तो किसे कहेंगे? तो आपको बताना होगा कि फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स तथा ब्रेस्ट रिलेटेड डिजीज़ का अध्ययन करना Gynecology कहलाता है। यानी फीमेल में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से संबंधित तथा ब्रेस्ट से संबंधित बीमारियों का अध्ययन करना Gynecology कहलाता है। नेक्स्ट आपसे पूछ लिया जाए कि एमनोरिया किसे कहा जाता है, तो ए आ रहा है मतलब एब्सेंट, मेनोरिया का मतलब होता है एमसी साइकिल, यानी किसी महिला में मेंस मासिक चक्र यानी मेंस्ट्रुएशन साइकिल का अनुपस्थित होना एमनोरिया कहलाता है, यानी एब्सेंट होना मेंस्ट्रुअल साइकिल का। नेक्स्ट प्राइमरी फिजियोलॉजिकल एमनोरिया, एक महिला में यौनारंभ यानी प्यूबर्टी से पहले किसी मासिक चक्र का अनुपस्थित होना प्राइमरी फिजियोलॉजिकल एमनोरिया कहलाता है। ए का मतलब एब्सेंट होना, मेनोरिया का मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल। क्या है? प्राइमरी फिजियोलॉजिकल। ये जो होता है प्राइमरी फिजियोलॉजिकल एमनोरिया हर एक फीमेल में देखा जाता है, प्रत्येक फीमेल में देखा जाता है, जिस जो जन्म से लेकर बारह वर्ष की उम्र तक देखा जाता है। उसके बाद वह प्यूबर्टी आ जाती है तो फिर उसमें एमसी साइकिल स्टार्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये प्राइमरी फिजियोलॉजिकल एमनोरिया है जो प्यूबर्टी से पहले देखा जाता है। प्यूबर्टी से पहले ना उसमें एमसी साइकिल नहीं आती है। ठीक है, नेक्स्ट है सेकेंडरी एमनोरिया। अब सेकेंडरी एमेनोरिया क्या होता है? तो एक बार सामान्य मासिक चक्र के प्रारंभ हो जाने के बाद छः महीने या इससे अधिक समय के लिए मासिक चक्र बंद हो जाना सेकेंडरी एमनोरिया कहलाता है। यानी किसी फीमेल में मेंस्ट्रुएशन साइकिल जो है एक बार तो स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है, फिर वो अचानक से बीच में बंद हो गई छः महीने के लिए या इससे अधिक समय के लिए, तो उसे सेकेंडरी एमनोरिया कहा जाता है। नेक्स्ट है primary pathological amenorrhoea. Primary pathological amenorrhoea, किसी महिला में साठ वर्ष की उम्र पर भी मासिक चक्र की शुरुआत नहीं हो पाना प्राइमरी पैथोलॉजिकल एमनोरिया कहलाती है। ठीक है, फिजियोलॉजिकल एमनोरिया में क्या हो रहा था, प्यूबर्टी से पहले मेंस्ट्रुअल साइकिल नहीं आ रही थी, पर उसके बाद क्या होता है, बारह से सोलह वर्ष की उम्र के बाद है ना मेंस्ट्रुअल साइकिल आना स्टार्ट हो जाती है, पर सोलह वर्ष तक की उम्र तक भी नहीं आती है तो उसका कुछ ना कुछ कारण होता है, इसलिए इसे प्राइमरी पैथोलॉजिकल एमनोरिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्रिप्टोमेनोरिया। क्रिप्टो का मतलब होता है गायब हो जाना या अस्पष्ट। ठीक है, तो क्रिप्टोमेनोरिया क्या होती है, वह स्थिति जब महिला में मासिक रूप से एंडोमेट्रियम की शेडिंग होती है तथा रक्तस्राव यानी ब्लीडिंग भी होती है। जी हाँ सही है। परंतु जनन नाल के मार्ग में बाधा होने के कारण यह रक्त जनन नाल से बाहर नहीं आ पाता है तो उसे क्रिप्टोमेनोरिया कहा जाता है। यानी एमसी साइकिल होती है पर उसमें एम साइकिल होती है परंतु उसमें ब्लड एबसेंट रहता है, यानी ब्लड बाहर नहीं आ पाता है क्योंकि वहाँ किसी प्रकार से ट्यूमर वूमर बढ़ जाने की वजह से वो अवरोध कर रहा है यानी रोकता है उस ब्लड को बाहर आने से, वेजाइना से, ठीक है। तो इसे बोलते हैं क्रिप्टोमेनोरिया। नेक्स्ट है डिसमेनोरिया, जो सबको ही पता होगा। डिस का मतलब आता है दर्द युक्त होता है ना, जैसे डिसयूरिया हो गया तो उसी प्रकार डिसमेनोरिया का मतलब होता है दर्दयुक्त मासिक दरमियान पेनफुल मेंस्ट्रुएशन साइकिल डिसमेनोरिया कहलाता है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन मेनोरेजिया। इसमें जिया है, क्या है? जिया। जिया का मतलब होता है बहना। मेनोरेजिया यानी जब मासिक धर्म के दौरान असामान्य रूप से अत्यधिक मात्रा में और अथवा अधिक अवधि के लिए ब्लीडिंग होती है तो इस स्थिति को मेनोरेजिया कहा जाता है, मेनोरेजिया कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है एपीमेनोरिया और पॉलीमेनोरिया। एपी और पॉली का मतलब होता है ज़्यादा, ठीक है। जब मासिक धर्म की अवधि 28 से 30 दिन से घटकर 21 दिन या इससे भी कम हो जाए तो इस स्थिति को एपीमेनोरिया कहा जाता है। इसलिए मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होगी फीमेल में बहुत कम दिनों में रिपीट होएगी और बार बार आएगी, ठीक है। तो उसे एपीमेनोरिया पॉलीमेनोरिया कहलाता है, कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है ओलिगोमेनोरिया। जब मासिक, जब दो मासिक चक्रों के मध्य का अंतराल 28 से 30 दिन से बढ़कर 35 दिन हो जाता है तो इस स्थिति को ओलिगोमेनोरिया कहा जाता है। मतलब कम हो जाना, मासिक चक्र क्या होना, कम हो जाना या बहुत कम दिनों बाद रिपीट होना, यानी 35 दिनों बाद, बहुत ज़्यादा दिनों बाद रिपीट होना, सॉरी, यानी 35 दिन के बाद आती है तो इस स्थिति को ओलिगोमेनोरिया कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट हाइपोमेनोरिया। जब मासिक धर्म के दौरान होने वाली ब्लीडिंग की मात्रा तथा अवधि कम हो जाती है तो इस स्थिति को हाइपोमेनोरिया कहा जाता है, यानी ब्लीडिंग की मात्रा क्या होगी, कम हो गई तो इसे हाइपोमेनोरिया कहा जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन वो है मेट्रोरेजिया। मेट्रो का मतलब होता है यूट्रस, ठीक है। तो यूट्रस से होने वाली अनियमित इरेगुलर असाइक्लिक ब्लीडिंग मेट्रोरेजिया कहलाती है। नेक्स्ट है डिसफंक्शनल यूटेराइन ब्लीडिंग। किसी डिमॉन्स्ट्रेशन संरचनात्मक या ऑर्गेनिक पैथोलॉजी की अनुपस्थिति में भी यूट्रस में असामान्य ब्लीडिंग होना डिसफंक्शनल यूटेराइन ब्लीडिंग कहलाती है, यानी बिना किसी कारण के भी यूट्रस से ब्लीडिंग होती है तो उसे डिसफंक्शनल यूटेराइन ब्लीडिंग कहा जाता है। नेक्स्ट इनफर्टिलिटी। इनफर्टिलिटी क्या होती है देखते हैं। नियमित रूप से एक साल या इससे अधिक समय तक बिना किसी गर्भ निरोधक साधनों का उपयोग के संभोग यानी सेक्सुअल इंटरकोर्स करने के बाद भी किसी महिला का गर्भधारण नहीं कर पाना इनफर्टिलिटी कहलाता है। यानी सीधी सी बात है, बिना किसी प्रोटेक्शन के यूज किए यूज़ किए बिना एक साल या इससे अधिक समय तक भी गर्भधारण नहीं करना इनफर्टिलिटी कहलाता है। प्राइमरी इनफर्टिलिटी क्या होती है? वह स्थिति जब महिला ने कभी भी गर्भधारण नहीं किया हो तो उसे प्राइमरी इनफर्टिलिटी कहा जाता है। नेक्स्ट है सेकेंडरी इनफर्टिलिटी, वह स्थिति जब महिला पूर्व में गर्भवती हो चुकी हो परंतु उसके बाद एक या एक इससे अधिक साल तक बिना गर्भ निरोधक साधनों का उपयोग के सम के संभोग करने के बाद भी पुनः गर्भवती नहीं हो पाती है तो यह स्थिति सेकेंडरी इनफर्टिलिटी कहलाती है। यानी एक बार माँ बन चुकी है परंतु फिर बाद में वो माँ नहीं बन पाती है तो उसे सेकेंडरी इनफर्टिलिटी कहा जाता है। नेक्स्ट है असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी ART, वह तकनीक जिसके अंतर्गत इंटरकोर्स की प्रक्रिया को आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन अथवा प्रयोगशाला में ओवम के निषेचन यानी इन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन द्वारा बाईपास किया जाता है तो आर्टिफिशियल रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी कहा जाता है। यानी इसमें फीमेल के ओवम तथा स्पर्म को आर्टिफिशियली रूप से संयोजन कराया जाता है। नेक्स्ट है पेल्विक इन्फेक्शन, मादा के अपर जेनिटल ट्रैक्ट ऑर्गन जैसे फैलोपियन ट्यूब, ओवरीज, गर्भाशय, यूट्रस, पेल्विक पेरिटोनियम आदि का इन्फेक्शन होना पेल्विक इन्फेक्शन कहलाता है। नेक्स्ट नेक्स्ट वेजाइनाइटिस यानी वेजाइना का इन्फेक्शन या इन्फ्लामेशन वेजाइनाइटिस कहलाता है। नेक्स्ट है सेनियल वेजाइनाइटिस यानी मीनोपोज के बाद महिलाओं में होने वाला वेजाइना का इन्फ्लामेशन सेनियल वेजाइनाइटिस कहलाता है। नेक्स्ट बार्थोलिनाइटिस, बार्थोलिन ग्लैंड का इन्फ्लामेशन बार्थोनाइटिस कहलाता है।